जय बागेश्वर धाम। तो दोस्तों, आज मैं आपको पंडित पूज्य गुरुजी धीरेन्द्र शास्त्री की कथा सुनकर कुछ ऐसा बताने वाली हूँ जो कार्य हमें मंगलवार के दिन भूलकर भी नहीं करने चाहिए। अगर मंगलवार को आप लोग इन कामों को करते हैं तो आपसे बजरंग बली नाराज़ हो जाते हैं और आपके घर में दरिद्रता और कंगाली छाने लगती है। अगर आपके घर में हमेशा धन से जुड़ी समस्या बनी रहती है तो आप पूज्य गुरुजी के द्वारा बताए गए तीन कामों को आज से ही करना बंद कर दें। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में हमेशा खुशहाली छाई रहे और धन की समस्या कभी ना बने तो आप इन बातों का हमेशा ध्यान रखें। तो दोस्तों, मंगलवार का दिन भगवान हनुमान जी को समर्पित किया गया है और मंगलवार का दिन हमारा सबसे शुभ माना जाता है। पूज्य गुरु जी बताते हैं कि मंगलवार के दिन कभी भी बाल और नाखून नहीं काटने चाहिए। सुहागन स्त्रियों को कभी भी मंगलवार के दिन अपने बाल नहीं धोने चाहिए और ना ही किसी भी इंसान को मंगलवार के दिन अपने नाखून काटने चाहिए, क्योंकि ये सभी काम जो है वो अशुभ होते हैं। मंगलवार के दिन ये काम करने से बुद्धि और धन की हानि भी आप लोगों को हो सकती है। और दूसरी बात, मंगलवार के दिन ना ही दोस्तों आप किसी से उधार लें और ना ही कभी किसी को मंगलवार के दिन उधार दे। पैसा किसी से भी हमें मंगलवार के दिन नहीं लेना चाहिए और ना ही हमें उधार पैसे किसी से जो है वो किसी को देने चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इससे आर्थिक परेशानी और हानि होने की संभावना बढ़ जाती है। और मंगलवार के दिन बजरंग बली का होता है, जैसे कि आप सबको पता है, तो ऐसा माना जाता है कि इस दिन हमें सात्विक रहना ज़रूरी है। मंगलवार के दिन हमें मांस, मछली इन सब चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, ना ही हमें मदिरा पान करना चाहिए। और मंगलवार के दिन हमें काले और नीले रंग के जो वस्त्र है वो भी धारण नहीं करने चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस दिन जो हमें लाल रंग के वस्त्र पहनने चाहिए, जिससे अगर हम मंगलवार के दिन काले और नीले रंग के वस्त्र पहनेंगे तो इससे जो हमारे मंगल गुरु हैं वो नाराज़ हो जाते हैं और हमें मंगल दोष होने की संभावना रहती है। और अगर आप लाल रंग के वस्त्र पहनते हो तो मंगल दोष का जो प्रभाव है वो कम हो जाता है। और साथ में ही दोस्तों, मंगलवार के दिन हमें नमक का सेवन भी नहीं करना चाहिए। इससे आपको भी हर काम में बाधा पड़ सकती है। जो लोग मंगलवार को हनुमान जी का व्रत रखते हैं, उनको मंगलवार के दिन नमक का सेवन नहीं करना चाहिए और मंगलवार के दिन लोहे का सामान भी हमें नहीं खरीदना चाहिए। इसे भी हमारे हिंदू शास्त्र में अशुभ माना गया है। लोहे का सामान जैसे चाकू, छुरी, नेल कटर, कुछ भी हमें लोहे का सामान नहीं लेना है और मंगलवार के दिन नया वाहन खरीदना भी अशुभ माना जाता है। मंगलवार के दिन आप कोई भी लोहे की वस्तु ना ले। साथ में दोस्तों, मंगलवार के दिन दूध से बनी हुई मिठाई का भोग भी हमें हनुमान जी को नहीं लगाना चाहिए। साथ में ही हनुमान जी को लड्डू, बूंदी और बेसन के जो लड्डू हैं वो बहुत पसंद है। अगर आप लोग मंगलवार का व्रत रखते हो तो इस दिन हमें नमक ना खाने के साथ साथ ब्रह्मचर्य का जीवन भी जीना चाहिए। इस दिन हमें प्रणय संबंध नहीं बनाने चाहिए, क्योंकि हनुमान जी ने पूरे जीवन में ब्रह्मचर्य का पालन किया हुआ है और अगर आप इस दिन प्रणय संबंध बनाते हो तो इससे आपकी शादीशुदी, शादीशुदा ज़िंदगी में जो है वो दिक्कत हो सकती है। तो आप मंगलवार के दिन भूल कर भी प्रणय संबंध ना बनाएं। और साथ में ही दोस्तों, मंगलवार के दिन हमें किसी भी माता बहन का दिल नहीं दुखाना चाहिए, खासकर माँ का दिल कभी नहीं दुखाना चाहिए। इससे हमारे हनुमान जी जो है वो बहुत नाराज़ होते हैं और आपको शायद इससे अपनी ज़िंदगी में और कष्टों का सामना करना पड़ सकता है। तो ये थी दोस्तों गुरु जी के द्वारा बताई गई जो कार्य हमें मंगलवार के दिन नहीं करने चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।